नमस्ते किसान भाईयों और बहनों, आप देख रहे हैं Great भारत चैनल, अगर आप चैनल पर नए हैं तो तुरंट सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाए, जिसके कारण हमारे नए वीडियो जल्दी से आप तक पहुचेंगे। सबजियों को चुने या फिर सीधे किसानों से ही सबजिया खरीदे। फिर भी सबजिया अच्छी, शुद्ध और ताजी है, इसकी गैरेंटी कोई नहीं दे सकता और इसी बिना गैरेंटी की सबजिया खाने से वीमारिया होने की संभाव ना भी बढ़ सकती है। इसलिए इन स मिट्टी की तुलना में ये खेती अधिक उत्पादक है। नियंत्रिच जलवायू में बिना मिट्टी के पौधे उगाने की तकनीक को हाइड्रोपोनिक कहते है। इस तकनीक के जरिए फसल पानी और उसके पोशन स्तर के जरिए बढ़ती है। और पारंपारिक खेती की अवधारना को तोड़ते हुए आज अपने घर के सामने ये छट पर भी खेती की जा सकती है। ये हाइड्रोपोनिक सिस्टिम से सच साबित हो रहा है। मिट्टी रहित खेती को करने के लिए आपको जरूरी पोशक तत्वों कंकर, कोको, पिट, परलाई, आदी की अवशक् करोना काल में जब किसानों को अपनी खेत में उगाई हुई चीजों को बाजार में जाकर बेचना, उनके लिए सही मार्केट की तलाश करना एक मुश्किल काम था, वही करोना के खत्रे को देखते हुए ग्राहकों का भी बाजार जाना कठिन प्रतित होता था। ऐसे समय में हाइड्रोपोनिक फार्मिंग की तकनीक एक नए विकल्प के रूप में उभर कर सामने आई है। तकनीक का उपयोकर सामाजिक, आर्थिक, राजनेतिक और शिक्षा के क्षेतर में पुरातन काल से क्रांती होती आ रही है। वैसे ही हाइड्रोपोनिक फार्मिंग की तकनीक स पारमपारी खेती के तौर तरीकों में एक बदलाव लाया जा सकता है। हमारे देश में कई राज्यों में जहापर पानी की कमी है तथा शुष्क जल वायू है वहाँ इस तकनीक का महत्व बहुत है। तो ये वीडियो था कि जगदम उद्योक समुवा ने तकनीक के माध्यम से खेती की पद्धती में लाय बदलाव के बारे में। आपको वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट्स में जरूर बताईए। और ऐसे ही नए वीडियो के लिए ग्रेट भारत चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। जय भारत ग्रेट भारत धन्यवाद।